इस बोतल में दिखने वाला यह पिंक लिक्विड आपके बालों में जादू का काम करेगा। जादू, जब हमारे साथ कुछ अच्छा होता है जिसे हमने एक्सपेक्ट नहीं किया होता तो उसे हम जादू का नाम देते हैं। अरे यह तो जादू हो गया, अरे यह तो कमाल हो गया, ऐसा तो मैंने सोचा भी नहीं था, कुछ इस तरह से कहते हैं। जब आप इस लिक्विड को यूज करेंगे तो आपके बालों की सभी समस्याएँ दूर होंगी और आप मन चाहे बाल पा सकेंगे। तब आप भी कहेंगे अरे यह तो जादू हो गया। नमस्कार, आप सभी का आपके चैनल Homemade bazaar पर स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आने वाले हर एक पल में मेरा यह परिवार और भी हैप्पी होगा और हेल्दी होगा। तो चलिए इस जादुई पिंक लिक्विड को बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने जिन चीज़ों का यूज किया है लगभग वो सभी के घर में रहती हैं। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर मैंने एक कप लिया है, इसके अंदर अब मैं दो चम्मच चावल लूँगी। वही चावल लेना है जो आप खाने में यूज करते हैं, छोटे बड़े ब्राउन वाइट जिस भी तरह के चावल आप खाने में यूज करते हैं वही चावल आप लेंगे। यहाँ पर मैं दो टीस्पून चावल ले रही हूँ। इसके बाद हम लेंगे टू टीस्पून methi dana. methi dana और चावल हम सभी के घर में रहता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने टू टीस्पून methi dana लिया है। methi dana और चावल हमारे बालों को जड़ों से मजबूत बनाते हैं, हमारे बालों को सिल्की शाइनी करते हैं, डैंड्रफ जैसी समस्या से छुटकारा दिलाते हैं और भी बहुत सारे फ़ायदे हमारे बालों को इससे मिलता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके बाद हमें चाहिए hibiscus फ्लावर। hibiscus फ्लावर अगर आपके घर में नहीं है तो आपके आसपास में आपको आसानी से मिल जाएगा। hibiscus फ्लावर हमारे इस पिंक लिक्विड की जान है, तो आपको इसे ज़रूर यूज करना है। लेकिन अगर आपको आपके आसपास भी यह फ्लावर नहीं मिलता तो आप इसे ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। आपको इसके सूखे फूल मिल जाएंगे या फिर इसका पाउडर भी मिल जाएगा। लेकिन यह पक्का नहीं होगा कि जितना फ़ायदा आपको इससे मिलेगा उतना ही फ़ायदा आपको इसके पाउडर से भी मिले, क्योंकि जो फ्रेश चीज़ें हैं उनका एक अलग ही फ़ायदा होता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इन्हें अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद मैं इस तरह से छोटा-छोटा इन्हें कट कर लूँगी। इसके अंदर एक जेल होता है जो हमारे बालों को कमाल का करता है। यह हमारे बालों को लंबा घना बनाता है, डैंड्रफ की समस्या को दूर करता है, hairfall को रोकता है। और किसी कारण से अगर आपका hairfall बहुत ज़्यादा हो चुका है, आपकी स्कैल्प दिख रही है और नए बाल नहीं उग रहे हैं, तो यह इतना पावरफुल है कि आपकी स्कैल्प में नए बाल भी उगाता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इन्हें कट कर लिया है। इसके बाद यहाँ पर मैं इसमें एक कप पानी ऐड कर रही हूँ। इसके बाद मैं इसे भीगने के लिए सात से आठ घंटे छोड़ दूंगी। आप चाहें तो चार से पाँच घंटे भी भीगने के लिए रख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए सात से आठ घंटे इसे हो गए हैं। इसके अंदर जो पानी हमने ऐड किया था वह अब जल में बदल गया है और इन सभी चीज़ों के गुण इस पानी में आ गए हैं।
वीडियो बहुत काम की है, इसलिए पूरा और ध्यान से ज़रूर देखिएगा। और अगर आज की वीडियो आपको पसंद आ रही है तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हम सभी मिलकर अपनी और अपने परिवार की लाइफ को और भी बेहतर बना सकें। अब हम इसे छानेंगे और इसका जेल इकट्ठा करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, छलनी की मदद से मैं इसे छान लूँगी। ऊपर छलनी में जो बचा है उसे फेंकने की गलती आप कभी नहीं करेंगे। उसे यूज कर कर हम बहुत ही अच्छा हेयर पैक अपने बालों के लिए बना सकते हैं। छनने के बाद जो नीचे लिक्विड मिला है उसे आप किसी बोतल में भर लेंगे। मैंने इस तरह से एक बोतल में भरा है, आप चाहें तो स्प्रे बोतल में भी भर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हमारा यह लिक्विड लगाने के लिए तैयार है। अब मैं आपको अपने बालों में इसे लगाकर दिखाऊंगी कि किस तरह से आपको अपने बालों में इसे लगाना है। सबसे पहले आप अपने बालों में कोम करेंगे। आपके बालों में किसी भी तरह का कोई भी ऑयल या गंदगी नहीं होनी चाहिए। मैंने मेरे बालों में कुछ भी नहीं लगा रखा है, न ही ऑयल न ही सीरम। बस बालों को कोम करेंगे। इसके बाद अपने बालों की जड़ों में इसे लगाएंगे। आपका पूरा फोकस हो कि आपके हर एक बाल की जड़ में इसे लगाना है। लेंथ पर लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर बच जाए और आप चाहते हैं तो इसे लेंथ पर भी लगा सकते हैं, लेकिन हमारा फोकस रहेगा अपनी स्कैल्प पर लगाना। तो यहाँ पर देखिए, मैं अपने पूरी स्कैल्प पर इसे अच्छे से लगा लूँगी। आप चाहें तो हल्के हल्के हाथों से मसाज कर सकते हैं। यह बहुत लिक्विड ही है, इसलिए आपके फेस पर और कपड़ों पर भी आ सकता है, लेकिन इससे परेशानी की बात नहीं होगी। फेस पर आएगा तो कोई परेशानी आपको नहीं होगी। हाँ, अगर आपके कपड़े कुछ लाइट कलर के हैं तो इसका थोड़ा सा कलर उन पर आ सकता है, तो इसलिए आप इस तरह के कपड़े पहने कि अगर यह गिर जाता है तो इसका कोई भी दाग उन पर ना आए। लगाने के बाद हल्के हाथों से आप मसाज करेंगे। बहुत ज़्यादा मसाज करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्के हाथों से करेंगे। और इसके बाद अपने बालों को अच्छे से बांध लेंगे। जब आप इसे लगाएंगे तो आपको आपके बाल सॉफ्ट लगेंगे। जब यह आपके बालों से पूरी तरह सूख जाएगा तो आपके बाल हल्के से कड़क हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हाफ मेरा बच गया था जिसे मैंने फ्रिज में स्टोर कर दिया था और यह मैं आपको अगले दिन की क्लिप दिखा रही हूँ। यहाँ पर मैंने इसे फ्रिज से निकाला है और अपने बालों में कोम किया है। कल जब मैंने अपने बालों में इसे लगाया था तो उसके बाद मैंने हेयर वॉश नहीं किया था और आज दूसरे दिन भी मैं इसका यूज कर रही हूँ। तो आप भी इस तरह से कर सकते हैं। अगर आपका बच जाए तो आप इसे अगले दिन भी यूज कर लें, क्योंकि हर दिन तो हम हेयर वॉश नहीं कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैं इसे उसी तरीके से लगा लूँगी। आप चाहें तो इसके बाद बालों को शैम्पू कर सकते हैं या फिर बेहतर होगा कि आप इसे नॉर्मल पानी से ही वॉश करें। यहाँ पर देखिए, मैंने हेयर वॉश कर लिया है। मैंने नॉर्मल पानी का ही यूज किया था अपने बालों को धोने के लिए, क्योंकि मेरे बालों में कोई ऑयल नहीं था।
एक से दो बार लगाने के बाद आप यह न सोचें कि बालों में कमाल होगा। आपको इसे एक महीने तक लगातार यूज करना है और सप्ताह में दो बार ज़रूर लगाना है। आप इसे लगाकर ओवरनाइट रख सकते हैं तो ज़्यादा बेहतर होगा, नहीं तो तीन से चार घंटे अपने बालों में ज़रूर लगा रहने दें।
यह मेरा वादा है, अगर आप एक महीने तक इसे लगातार यूज करते हैं तो आप ज़रूर कहेंगे, अरे यह तो जादू हो गया। अगर आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैंने अपने परिवार के साथ शेयर किया है, आप अपने परिवार के साथ शेयर करें। आपका दिन शुभ हो।